तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्रो कबड्डी लीग की तीन बार की चैंपियन patna pirates की टीम के बारे में। पीकेएल सीजन 10 के ऑक्शन में यह टीम किन प्लेयर्स को टारगेट कर सकती है, किन प्लेयर को इन्होंने ऑक्शन से पहले रिटेन और रिलीज किया है और कौन होंगे वो प्लेयर्स जिनके ऊपर टीम ऑक्शन के अंदर एफबीएम कार्ड यूज कर सकती है। इस वीडियो में हम patna pirates की टीम की फुल ऑक्शन स्ट्रेटजी के बारे में बात करने वाले हैं। तो वीडियो होने वाली है बहुत इंटरेस्टिंग, तो आप कीजिए वीडियो को देखिए एंड तक। और दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमें Telegram पर ज्वाइन नहीं किया है तो PKL 2023 के ऑक्शन के रिगार्डिंग सबसे पहले अपडेट पाने के लिए आप हमें Telegram पर ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों, पहले हम बात करते हैं यहाँ पर patna pirates की टीम ने सीजन 9 से किन खिलाड़ियों को रिटेन किया है। तो टीम ने यहाँ पर टोटल 7 खिलाड़ियों को रिटेन किया है। पहले खिलाड़ी यहाँ पर सचिन तंवर जो कि एक रेडर हैं, दूसरे खिलाड़ी यहाँ पर नीरज कुमार जो कि राइट कवर के डिफेंडर पीकेएल सीजन 9 में टीम के कैप्टन भी थे। तीसरे खिलाड़ी यहाँ पर मनीष जो कि एक डिफेंडर हैं। चौथे खिलाड़ी यहाँ पर थियागराजन युवराज, ये भी एक डिफेंडर हैं। पांचवें खिलाड़ी जिनको टीम ने रिटेन किया वो है यहाँ पर नवीन शर्मा, ये एक डिफेंडर हैं। छठे खिलाड़ी यहाँ पर रंजीत नायक जो कि एक रेडर है और सातवें और आखिरी खिलाड़ी यहाँ पर अनुज कुमार, यह खिलाड़ी भी एक रेडर है। इन सात खिलाड़ियों को यहाँ पर दोस्तों टीम ने रिटेन किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं टीम ने जो उनके मैनेजर है पिछले साल के सचिन तंवर, उनको रिटेन किया है। और राइट कवर के रूप में यहाँ पर टीम के पास नीरज कुमार भी जो कि बड़े शानदार डिफेंडर है। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं बाकी यहाँ पर टीम ने जो यंग खिलाड़ी है उनको रिटेन किया है और टीम ने कुछ बड़े खिलाड़ियों को रिलीज भी किया है। एम डी जसादलू, सुनील कुमार, मोनू, रोहित गुलिया, साजिन चंद्रशेखर जैसे बड़े खिलाड़ी इस बार हमें ऑक्शन में दिखाई देने वाले हैं। patna pirates की टीम ने सभी खिलाड़ियों को रिलीज कर दिया। अब हम बात करते हैं पर टीम ऑक्शन के अंदर किन खिलाड़ियों पर एफबीएम कार्ड यूज कर सकती है। तो पहले खिलाड़ी होने वाले हैं एम डी जसादलू। जी हाँ दोस्तों, इस शानदार ऑलराउंडर पर टीम मेरे हिसाब से 100% जो एफबीएम कार्ड है उसे यूज करेगी। भले टीम ने इनको यहाँ पर रिलीज कर दिया, लेकिन ऑक्शन में इनको टीम किसी भी प्राइस अपने स्क्वाड में शामिल करना चाहेगी। दूसरे खिलाड़ी होंगे यहाँ पर left corner player Sunil Kumar, ये बड़े शानदार डिफेंडर हैं और पिछले साल उन्होंने patna pirates की टीम के लिए बड़ी शानदार डिफेंस किया था और टॉप 10 डिफेंडर्स में रहे थे। तीसरे खिलाड़ी होंगे यहाँ पर दोस्तों मोनू जो कि एक बड़े ही बेहतरीन ऑलराउंडर है। यह खिलाड़ी रेडिंग और डिफेंस दोनों में टीम के लिए शानदार रहा था। इनके ऊपर भी टीम यहाँ पर एफबीएम कार्ड यूज कर सकती है। तो अब हम बात करते हैं पर patna pirates की टीम की ऑक्शन स्ट्रेटेजी के बारे में। टीम किन खिलाड़ियों को टारगेट करने की कोशिश करेगी। तो रेडिंग में आप देख सकते हैं यहाँ पर टीम के पास सचिन तंवर अवेलेबल है जो कि यहाँ पर टीम को रेडिंग में फ्रंट से लीड करने वाले हैं। किसी बड़े रेडर के ऊपर बोली ना लगा करके टीम यहाँ पर अपने स्क्वाड में 3 से 4 ऐसे रेडर को शामिल करेगी जो टैलेंटेड और शानदार हो, जो कि यहाँ पर सचिन तंवर का सेकंड और थर्ड रेडर के रूप में अच्छा साथ दे सके। और बात करें यहाँ पर डिफेंस की, तो डिफेंस में यहाँ पर टीम के पास राइट कवर के अलावा कोई इतना अच्छा पोजीशन पर प्लेयर अवेलेबल नहीं है। तो टीम यहाँ पर लेफ्ट कॉर्नर, लेफ्ट कवर और राइट कॉर्नर के खिलाड़ी को टारगेट करने की कोशिश करेगी। तो पहले हम यहाँ पर बात करते हैं कि pro kabaddi season 10 के ऑक्शन में patna pirates की टीम किन रेडर्स को टारगेट करेगी। तो मैं पहले खिलाड़ी होने वाले मीतू शर्मा, यह खिलाड़ी pro kabaddi season 9 में हरियाणा स्टीलर्स की टीम का हिस्सा थे। ये यंग और बड़े टैलेंटेड रेडर है।
इन्होंने अपने खेले गए बीस मुकाबलों में हरियाणा की टीम के लिए एक सौ पैंतीस रेड पॉइंट हासिल किए थे। patna pirates की टीम इस खिलाड़ी को अपने स्क्वाड में हंड्रेड परसेंट शामिल करना चाहेगी। यह खिलाड़ी रेडिंग में सचिन तेंदुलकर का बेहतरीन साथ दे सकते हैं। बात करें यहाँ पर दूसरे खिलाड़ी की तो होने वाले अभिषेक सिंह प्रो कबड्डी सीजन नाइन में खिलाड़ी तेलुगु टाइटंस की टीम का हिस्सा थे। टीम ने इनको यहाँ पर अच्छे प्राइज अपने स्क्वाड में शामिल किया था, लेकिन इनसे जैसी टीम को इनसे परफॉर्मेंस की उम्मीद थी वैसी परफॉर्मेंस नहीं दे पाए। इन अपने खेल के सोलह मुकाबलों में तेलुगु टीम के लिए छप्पन रेड पॉइंट हासिल किए, लेकिन यहाँ दोस्तों बड़े टैलेंटेड और शानदार रेडर हैं, तो यहाँ पर patna pirates की टीम इनको भी टारगेट कर सकती है ऑक्शन के अंदर। अब बात करें यहाँ पर थर्ड प्लेयर की जिनको टीम टारगेट कर सकती है तो वो होने वाला है चंद्र रंजीत। pro kabaddi season nine में खिलाड़ी गुजरात जायंट्स की टीम कैप्टन था और रेडिंग में भी इन्होंने अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। अपने खेल के सत्रह मुकाबलों में इन्होंने नाइन्टी फाइव रेड पॉइंट हासिल किए थे और यह खिलाड़ी patna pirates की टीम के लिए एज ए थर्ड रेडर बड़ा ही शानदार ऑप्शन हो सकते हैं, तो टीम इनको भी ऑक्शन टेबल के ऊपर टारगेट कर सकती है। अब बात करते हैं पर चौथे खिलाड़ी की तो होने वाले एक यंग रेडर मनोज गौड़ा। यह खिलाड़ी pro kabaddi season nine में बंगाल वॉरियर्स की टीम का हिस्सा थे, लेकिन इनको इतने अच्छे मौके नहीं मिले, लेकिन इनके पास बड़ी शानदार फुटवर्क और स्पीड है। इन्होंने अपने खेल के पंद्रह मैच में बंगाल की टीम के लिए छब्बीस रेड पॉइंट हासिल किए थे और यहाँ पर दोस्तों इनको भी टीम ऑक्शन में टारगेट कर सकती है patna pirates की। अब बात करते हैं पर नेक्स्ट प्लेयर तो होने वाले पोस्टर बॉय राहुल चौधरी। जी हाँ दोस्तों, patna pirates की टीम राहुल चौधरी को भी टारगेट कर सकती है ऑक्शन के अंदर। यह खिलाड़ी यहाँ पर दोस्त बड़े एक्सपीरियंस और शानदार है और टीम यहाँ पर इनको एज ए सेकंड और थर्ड रेडर के ऑप्शन में अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है। पीकेएल सीजन नाइन में उन्होंने जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम की तरफ से खेलते हुए इक्कीस मैचों में इकहत्तर रेड पॉइंट हासिल किए थे। तो ये तो थे वो रेडर्स जिनको यहाँ पर टीम ऑक्शन के अंदर टारगेट कर सकती है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर डिफेंडर्स की, तो यहाँ पर दोस्तों पहले खिलाड़ी होने वाले विशाल भारद्वाज लेफ्ट कॉर्नर के इस प्लेयर को यहाँ पर patna pirates की टीम जरूर टारगेट करेगी। पीकेएल सीजन नाइन में यह खिलाड़ी तेलुगु टाइटंस की टीम का हिस्सा थे। यहाँ पर दोस्तों इन्होंने बड़ी शानदार परफॉर्मेंस दी थी। अपने खेल के उन्नीस मुकाबलों में इनको चौवालीस टैकल पॉइंट हासिल हुए थे और हाल ही में हुई एक सी दो हज़ार तेईस में भी इन्होंने टीम इंडिया के लिए बड़ी शानदार परफॉर्मेंस दी थी। अब बात करते हैं पर सेकंड प्लेयर की जिनको टीम ऑक्शन में टारगेट कर सकती है, तो वो यहाँ पर लेफ्ट कवर खिलाड़ी विशाल लाठर। पीकेएल सीजन नाइन में खिलाड़ी दबंग दिल्ली केसी की टीम का हिस्सा थे। इन्होंने टीम के लिए बड़ी शानदार परफॉर्मेंस दी थी और टॉप टेन डिफेंडर की लिस्ट में खिलाड़ी शामिल था। अपने खेले गए बाईस मुकाबलों में इन्होंने अट्ठावन टैकल पॉइंट हासिल किए थे। इनको patna pirates की टीम नीरज कुमार की पार्टनर के रूप में अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है। इनको प्रो कबड्डी का बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस भी है। अब बात करते हैं पर नेक्स्ट प्लेयर की, तो होने वाले आशीष सांगवान। पीकेएल सीजन नाइन में खिलाड़ी बंगाल वॉरियर्स की टीम का हिस्सा थे, लेकिन इनको यहाँ पर मैचेस खेलने का इतना ज़्यादा मौका नहीं मिला था, लेकिन यह बड़े शानदार और टैलेंटेड राइट कवर के प्लेयर हैं। इससे पहले खिलाड़ी बेंगलुरु बुल्स की टीम के लिए शानदार परफॉर्मेंस दे चुका है। इनको यहाँ पर दोस्तों patna pirates की टीम नीरज कुमार के बैकअप के तौर पर अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है ऑक्शन टेबल के ऊपर।
अब बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट खिलाड़ी की, तो होने वाले बलदेव सिंह राइट कॉर्नर के इस प्लेयर को भी यहाँ पर दोस्तों patna pirates की टीम ऑक्शन के अंदर अपने स्क्वाड में शामिल कर सकती है। पीकेएल सीजन नाइन में खिलाड़ी गुजरात जायंट्स की टीम का हिस्सा थे, लेकिन इनको यहाँ पर इतने ज़्यादा मैचेस खेलने का मौका नहीं मिला और patna pirates की टीम को भी यहाँ पर राइट कॉर्नर के लिए एक्सपीरियंस और शानदार प्लेयर की जरूरत है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पर जो बलदेव सिंह है उनके लिए बेस्ट चॉइस होने वाले हैं। बलदेव ने यहाँ पर दोस्तों पीकेएल सीजन नाइन में अपने खेले गए आठ मुकाबलों में सिर्फ दो टैकल पॉइंट हासिल किए थे, लेकिन इनको यहाँ पर टीम जो पटना है वो यहाँ पर ऑक्शन में टारगेट करेगी हंड्रेड परसेंट। अब बात करते हैं यहाँ पर पांचवें और लास्ट खिलाड़ी की, तो वो होने वाले नितिन रावल। इस शानदार ऑलराउंडर को यहाँ पर patna pirates की टीम अपने स्क्वाड में शामिल करेगी। यहाँ पर दोस्तों पटना की टीम ने मोनू को यहाँ पर अपने स्क्वाड से रिलीज कर दिया है। अगर उनको ऑक्शन में मोनू नहीं मिलता है तो यहाँ पर दोस्तों patna pirates की टीम नितिन रावल को अपने स्क्वाड में शामिल करने की कोशिश करेगी। ये रेडिंग और डिफेंस दोनों में टीम के लिए अच्छे साबित हो सकते हैं। इन्होंने अपने खेले गए बाईस मुकाबलों में हरियाणा की टीम के लिए सीजन नाइन में पैंतीस रेड पॉइंट हासिल किए थे और हाल ही में हुई एक एशिया दो हज़ार तेईस में भी टीम इंडिया का हिस्सा थे और टीम के लिए शानदार परफॉर्मेंस दी थी और गोल्ड मेडल भी जीता था। ये खिलाड़ी कॉर्नर पर भी बड़ी अच्छी यहाँ पर परफॉर्मेंस दे सकता है। तो ये थी यहाँ पर दोस्तों हमारी वीडियो, किन प्लेयर्स के यहाँ पर patna pirates की टीम ऑक्शन के अंदर टारगेट करेगी, क्या उनकी ऑक्शन स्ट्रेटजी रहने वाली है। आप यहाँ पर हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कौन से प्लेयर को यहाँ पर टीम चूज करेगी ऑक्शन के टेबल के ऊपर। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा ले कबड्डी से जुड़ी ऐसी शानदार अपडेट पाने के लिए।